हेलो दोस्तों तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Hero Splendor plus bike में फ्रंट में सबसे बेस्ट tyre कौन सा रहता है। तो आज tyre के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को इसका बिल्कुल भी ना करें, एंड तक देखें। तो दोस्तों पहले मैंने अपनी बाइक में आगे जेके का tyre डलवाया हुआ था। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि जेके का tyre कितने किलोमीटर चला है आगे। तो दोस्तों मेरी बाइक में ये tyre पैंतालीस हज़ार किलोमीटर चल चुका है, तो काफ़ी अच्छा चल चुका है और भी दो चार पाँच हज़ार किलोमीटर चल सकता है। तो परेशान करेगा इसलिए मैं उसे निकलवा रहा हूँ और अब सीएट का tyre डलवा रहा हूँ। तो इस tyre को भी हम चला कर देखेंगे ये कितने हज़ार किलोमीटर तक चल सकता है और परेशान करता है बीच में या नहीं करता है, क्योंकि जेके के tyre ने मुझे अभी तक परेशान नहीं किया है। तो अब मैं आपको सीएट की बताऊंगा कि सीएट की कंपनी कैसे का सर्विस देती है। तो वो मैं अभी नहीं बता सकता फुल, क्योंकि अभी मैंने उसे टेस्ट ड्राइव नहीं किया। तो अभी टेस्ट करके बताऊंगा आपको कि कैसी का इसकी सर्विस रहती है सीएट के tyre की। तो ये मेरा पुराना tyre है, देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा tyre है, अभी अभी चल सकता है दो चार पाँच हज़ार किलोमीटर, लेकिन मैंने निकलवा दिया इसे कि ताकि परेशान ना करे। और इसके साइज है दो पचहत्तर अठारह, और वही नया tyre लाया मैं, उसका भी साइज़ दो पचहत्तर अठारह है। तो एक ही साइज़ के डलवाया मैंने। दोस्तों आप भी एक ही साइज़ के डलवाएं, डिफेंस मत करें इसमें, छोटा बड़ा मत लें, बिल्कुल फिक्स साइज़ लें जो आपकी बाइक में डला हुआ है या कंपनी से आता है वही tyre डलवाएं उसी साइज का। तो दोस्तों इसके price के बारे में बात करें तो मार्केट में इसकी price तेरह से चौदह सौ रुपये है। तो ज़्यादा महंगा भी नहीं है ये tyre, काफ़ी अच्छा मिल जाता है और सस्ता भी मिल जाता है। तो दोस्तों अब मैं आपको ये भी बताऊंगा इस tyre में कि कितनी आप इसमें हवा भरवाएं। तो दोस्तों आप इस tyre में 40 पॉइंट भरवा सकते हैं। वैसे आगे का tyre है, तीस ही पॉइंट सही रहती है आगे के tyre में, लेकिन आप 40 भी भरवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भरवाने के लिए। तो आप 50-60 भी भरवा सकते हैं इस tyre में, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, लेकिन थोड़ी बाइक उछलने लगती है, इसीलिए आप इस आगे के tyre में 30 ही हवा भरवाएं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि सबसे पहले हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए सभी दोस्तों को बाय। लॉकडाउन का टाइम चल रहा है दोस्तों, घर में रहें, सुरक्षित रहें, ज़्यादा बाहर ना घूमें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।
Messing with my.